हेलो फ्रेंड्स, मैं कल्पना आप सभी का स्वागत करती हूँ sanya gardening चैनल में। आज हम बात करेंगे purple heart plant के बारे में कि हम इसकी किस तरह से केयर कर सकते हैं और हम इसको किस तरह से ग्रो कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, जिससे मैं जो भी न्यू वीडियोस डालूँ उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। तो फ्रेंड्स, आज हम purple heart plant के बारे में सभी जानकारी लेंगे कि हम purple heart plant की किस तरह से केयर करें और हम इसको किस तरह से ग्रो कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसकी केयर के बारे में बात करेंगे कि इसको किन किन चीज़ों की ज़रूरत, हम इसकी केयर किस तरह से कर सकते हैं। तो सबसे पहले केयर में हम बात करेंगे
सॉइल मीडिया की कि हमें इसे किस तरह के सॉइल में लगाना है। तो ये बहुत ही इजी टू ग्रो प्लांट है, आप इसे किसी भी तरह के सॉइल में लगा देंगे तो ये ईजिली ही ग्रो हो जाएगा। मैंने इसको सिर्फ एक नॉर्मल सी गार्डन सॉइल में लगा रखा है और ये नॉर्मल सिर्फ गार्डन सॉइल में ही बहुत ही अच्छे से ग्रो हो रहा है। लेकिन इस प्लांट को थोड़ा सा मॉइस्चर पसंद है तो आप गार्डन सॉइल में थोड़ा सा कोकोपिट या कोई भी मॉइस्चर वाली चीज़ जैसे कि राइस हस्क ये सब मिला के अगर आप सॉइल में लगा देते हैं तो ये और भी अच्छे से ग्रो होगा। तो आप इसे किसी भी तरह के सॉइल में लगा सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे
सनलाइट की। तो purple heart plant जो है ये फुल सनलाइट बिल्कुल भी पसंद नहीं करता है। आप इसको फुल सनलाइट में मत रखिए, आप इसको सेमी शेड में रखिए या फिर ऐसी जगह रखिए जहाँ पे मॉर्निंग की तीन से चार घंटे की धूप आए, तब तो ये जो प्लांट है वो अच्छे से सर्वाइव करेगा। लेकिन अगर आपने इसको फुल सनलाइट जो बारह बजे की धूप या जो दोपहर की धूप होती है वो अगर इस प्लांट पर पड़ेगा तो ये प्लांट जो है वो आपका ख़राब हो जाएगा। या फिर अगर आपने इसको पूरे शेडी एरिया में रख दिया जहाँ पर इसको थोड़ी सी भी सनलाइट नहीं मिल रही है तो भी इस प्लांट्स की जो लीव्स होती हैं वो बिल्कुल ग्रीन होने लगेंगी। purple heart plant जो है अपनी लीव्स के कारण और अपने फ्लावर्स के कारण बहुत ही ज़्यादा फेमस है। इसके जो फ्लावर्स होते हैं वो छोटे से पिंक कलर के होते हैं और वो देखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं। लेकिन अगर हमने इसको पूरा शेडी एरिया में रख दिया तो जिसकी लीव्स का जो ये देखिए कितना खूबसूरत पर्पल कलर जो है वो बिल्कुल ग्रीन हो जाएगा, बिल्कुल भी पर्पल कलर नहीं रहेगा उसके ऊपर। तो आप इसको ऐसी जगह पर रखिए जहाँ पर इसको थोड़ी बहुत सनलाइट मिलती रहे या फिर मॉर्निंग की तीन से चार घंटे की इसको सनलाइट मिलना ज़रूरी है। सेकेंड हम बात करेंगे वाटरिंग सिस्टम की। तो ये जो प्लांट है ये बहुत ज़्यादा पानी नहीं माँगता है। एक तरह से देखा जाए तो ये जो प्लांट है जिस तरह से सकुलेंट्स होते हैं बिल्कुल उसी तरह से इसकी जो लीव्स होती हैं इसमें भी पानी रहता है। तो आप इस प्लांट को बहुत ज़्यादा पानी मत दीजिए, बहुत ज़्यादा पानी देंगे तो ये प्लांट जो है वो ख़राब होने का चांस रहेगा। तो आप इसको बस इतना पानी दीजिए जिससे कि इसकी जो सॉइल है वो मॉइस्ट रहे, बहुत ज़्यादा गीली ना रहे।
अगर इसकी सॉइल हमेशा मॉइस्ट रहेगी तब ये प्लांट बहुत ही अच्छे से और फास्ट ग्रो करेगा। Purple heart plant का जो फ्लावरिंग टाइम होता है ये समर होता है। समर में ये बहुत ही अच्छे से फ्लावरिंग करता है। विंटर्स में इसकी लीव्स निकलती रहती हैं, ये थोड़ा बहुत ग्रो करता रहता है, लेकिन इस पर फ्लावरिंग नहीं होती है। बट समर में ये बहुत ही अच्छे से फ्लावरिंग करता है। और इस ये प्लांट अगर आपने हैंगिंग बास्केट में लगा दिया तो ये बहुत ही अच्छे से हैंग करते हुए बहुत ही खूबसूरत लगता है। और आप इसको हैंगिंग बास्केट में ज़रूर लगाएँ, हैंगिंग बास्केट का ही ये प्लांट है। तो नेक्स्ट हम बात करेंगे इसके लिए फर्टिलाइज़र की। तो आ, ये फर्टिलाइज़र अगर आप इस प्लांट को नहीं भी देंगे तो भी ये बहुत ही अच्छे से सर्वाइव करेगा। इस प्लांट को ज़्यादा फर्टिलाइज़र की कोई भी ज़रूरत नहीं है। लेकिन जब आप अपने प्लांट, सभी प्लांट्स को फरवरी में और अक्टूबर में जब भी फर्टिलाइज़र देते हैं तब आप इस प्लांट को भी अच्छे से फर्टिलाइज़र दे दीजिए तो ये और भी अच्छे से ग्रो करेगा। बट इसको बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं होती है। नेक्स्ट हम बात करेंगे इंसेक्टिसाइड की। तो जब से मैंने इस प्लांट को लगाया है तब से मैंने इस पर किसी भी तरह के किसी भी इंसेक्ट का कोई इफेक्ट नहीं देखा है। लेकिन जिस तरह से आप सभी अपने प्लांट्स पर इंसेक्टिसाइड यूज़ करते रहते हैं उसी तरह से आप इस प्लांट पर भी इंसेक्टिसाइड हमेशा यूज़ करते रहिए, जिससे कभी अगर इंसेक्ट का कोई भी इफेक्ट होता है या इसकी सॉइल में या लीव्स पे या कहीं भी अगर किसी इंसेक्ट का इफेक्ट होता भी तो वो ठीक हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये बात तो हो गई purple heart plant की केयर की कि हमें इसकी केयर किस तरह से करनी है। नेक्स्ट हम बात करेंगे इसके प्रोपिगेशन की। तो ये बहुत ही ईजी टू प्रोपिगेट प्लांट है। आप इसकी छोटी सी भी जो इसकी न्यू ग्रोथ हो रही है, बस आप इसको इतना सा कट करके, बस आप इसको इतना कट कर दीजिए और इसको कहीं भी लगा देंगे तो ये बहुत ही ईजिली ग्रो हो जाएगा। ये कटिंग से तो ग्रो होता ही होता है। ये देखिए इसकी रूट्स यहाँ पे डेवलप हो रही है, यहाँ पे डेवलप हो रही है, इस तरह से जगह जगह पर इसकी रूट्स निकलती रहती हैं। तो बस आपको क्या करना है, इस तरह से आप यहाँ चाहें तो यहाँ से जहाँ से रूट्स डेवलप हो रही है यहाँ से भी कट करके अगर आप किसी पॉट में लगा देंगे तो भी ये ईजिली ग्रो हो जाएगा। या अगर रूट्स नहीं भी हैं तो भी अगर आप यहाँ से इसकी कटिंग्स को कट करके लगा देंगे तो भी ये बहुत ही ईजिली ग्रो हो जाता है। तो ये बहुत ही ईजी टू ग्रो प्लांट और इसकी केयर भी आपको बहुत ज़्यादा नहीं करनी, बहुत ही हार्डी प्लांट है। आप इसको ये नहीं है कि आपको हर समय इसकी केयर करनी है, रोज़ रोज़ केयर करनी है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप अगर हफ्ते में एक दिन भी इसकी अच्छे से केयर कर लेते हैं, अच्छे से इसको पानी दे देते हैं तो ये भी तो भी ये प्लांट जो है बहुत ही अच्छे से सर्वाइव करेगा। बट आप बिल्कुल शेडी एरिया में मत रखिएगा, नहीं तो इसका जो प्लांट है वो जो इसकी खूबसूरती होती है वो बिल्कुल चली जाएगी, इसकी जो लीव्स हैं वो बिल्कुल ग्रीन हो जाएंगी। तो ये कुछ थोड़ी सी केयर एंड टिप्स है जो कि आपको ध्यान रखना है अगर आप purple heart plant को ग्रो करना चाहते हैं। तो इस तरह से अगर आप purple heart plant की केयर करेंगे तो आपका जो प्लांट है वो बहुत ही अच्छे से सर्वाइव करेगा। तो मेरा आज का वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। Thank you.